Hello dear students, in this lecture we see the potassium replacement. आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि पोटेशियम रिप्लेसमेंट किस तरह से किया जाता है। ठीक, अगर हमारी बॉडी में पोटेशियम की कमी हो जाती है तो हमें उस, उसे किस तरह से हम उसे रिप्लेस्ड करते हैं, फिर से हमारी बॉडी में ऐड करते हैं। हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था सोडियम रिप्लेसमेंट के बारे में देखा था, सो हमने उसमें किस क्या देखा था, Potassium Chloride. क्यों हम लोग अगर हमारी बॉडी में पोटेशियम की कमी हो गई है तो हम उसका कौन सा फॉर्म यूज़ करते हैं, सॉल्ट फॉर्म। अब सॉल्ट फॉर्म हम लोग कैसे बनाते हैं, एक बेस होता है और एक क्या होता है, एसिडिक। जैसे हम बात करेंगे Potassium Chloride, तो ये पोटेशियम में एक क्या है, प्लस चार्ज है, और एक का क्या है, माइनस चार्ज है। ठीक है, पोटेशियम पॉजिटिव, क्लोरीन क्या है, नेगेटिव। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये हमारा सॉल्ट फॉर्म हो गया। अब देखो यहाँ पे आपको पता है कि इसका फॉर्मूला क्या है, के सी एल Potassium Chloride. ठीक, अब इसका मॉलिकुलर वेट कितना होता है, मॉलिकुलर वेट मैंने आपको पहले भी निकालना बताया कि हम लोग किस तरह से निकालते हैं। पोटेशियम का मॉलिकुलर वेट कितना है, थर्टी नाइन पॉइंट समथिंग है कुछ, प्लस क्लोरीन का कितना है, थर्टी फाइव। अब जब हम इसे ऐड करते हैं तो कितना हो जाता है, सेवेंटी फोर पॉइंट समथिंग। ठीक है, कितना है इसका molecular weight, seventy four point five six. ये आप लोगों को आना चाहिए, तो इसलिए आपको जो हमारी पीरियोडिक टेबल होती है तो उसमें जो मॉलिकुलर वेट है आपको वो पता होना चाहिए, मॉलिकुलर नंबर और मॉलिकुलर वेट। तो अब हम लोग देखेंगे आईपी लिमिट। आईपी में इसकी क्या लिमिट है, तो Potassium Chloride content not less than ninety nine percent calculated with reference to dried substance. जो हमारा ड्राइड सब्सटेंस होता है Potassium Chloride का, वो नाइन्टी नाइन परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। ठीक, अब जो हमारा Potassium Chloride है वो कौन से फॉर्म में रहता है, जो उसका पाउडर होता है वो वाइट क्रिस्टलाइन फॉर्म में, कौन सा कलर होता है, वाइट कलर का होता है। ये याद रखना है आपको कि कौन से कलर का होता है, वाइट कलर। आप लोग इस तरह से भी लिख सकते हो, जैसे इसमें थ्योरी केस में लिखा है तो आप लोग कैसे लिख सकते हो, कलर में क्या आ जाएगा, वाइट कलर, ठीक, क्रिस्टलाइन, दूसरी लाइन में आप लोग कैसे लिखोगे, क्रिस्टलाइन सॉलिड पार्टिकल, ठीक, और फिर उसके बाद में आप लोग पॉइंट डालोगे सॉल्युबिलिटी, क्या डालोगे यहाँ पे, सॉल्युबिलिटी। तो इसमें सॉल्युबिलिटी क्या, क्या है, सॉल्युबिलिटी। ठीक, अब सॉल्युबिलिटी पे पॉइंट आ जाएगा सॉल्युबल। अब सॉल्युबल किसमें है ये देख लेते हैं, it is less soluble in water, क्या है, as compare to sodium chloride. Sodium chloride के कंपेयर में हमारा Potassium Chloride लेस सॉल्युबल होता है, मतलब जितना सोडियम क्लोराइड सॉल्युबल होता है, जैसे हम लोग उससे ट्रांसपेरेंट देख सकते हैं, उतना यह हमारा Potassium Chloride सॉल्युबल नहीं होता है। Slightly more soluble in boiling water, but बॉइलिंग वाटर में मोर सॉल्यूबल होता है। Then soluble in glycerine, जो ग्लिसरीन है उसमें सॉल्यूबल होता है। And insoluble in alcohol, alcohol में इनसॉल्यूबल है, ठीक। अब आइडेंटिफिकेशन टेस्ट कैसे करते हैं, पोटेशियम के लिए क्या टेस्ट है, क्लोरे क्लोराइड के लिए क्या टेस्ट है, पहले वो देखेंगे हम लोग। तो potassium to one M L of solution add one M L dilute acetic acid. हमें क्या करना है, एक एम एल क्या लेना है पोटेशियम के लिए, ये हमारे टेस्ट ट्यूब है, इसमें वन एम एल सॉल्यूशन लेना है, हमारा टेस्ट सॉल्यूशन लेना है वन एम एल, ठीक, plus one M L dilute acetic acid लेना है। क्या लेना है, एसिटिक एसिड। फिर उसके बाद में फिर हमें इसमें क्या करना है, वन एम एल कितना लेना है, one M L ten percent. मैंने आपको पहले बताया था कि टेन परसेंट मतलब ten gram in hundred M L. क्यों? क्योंकि यहाँ पे वेट बाय वॉल्यूम है, तो टेन ग्राम लेना है हमें सोडियम कोबाल्ट नाइट्रेट, ठीक। उसको हंड्रेड एम एल में हम लोग डिज़ोल्व करेंगे और फिर उसके बाद में उसका वन एम एल उसमें से लेंगे। तो हमें इस तरह से हम लोग टेन परसेंट सॉल्यूशन बनाएंगे। तो इसका कितना लेना है हमें, वन एम एल। फिर जब हम इनको मिक्स करेंगे तो हमारा जो सॉल्यूशन है वो कौन से कलर का होना चाहिए, येलो कलर का। अगर हमारा सॉल्यूशन येलो कलर का होता है तो वो क्या है, वहाँ पे पोटेशियम प्रेजेंट है। अगर वो येलो कलर का नहीं है तो वहाँ पे अगर वो वाइट कलर का, वाइट कलर देता है ये हमारा टेस्ट, या फिर हमारा टेस्ट रेड कलर देता है, तो क्या है, वो पोटेशियम उसमें प्रेजेंट नहीं है। वहाँ कौन सा कलर देना चाहिए, yellow colour. For chloride, chloride का हम लोगों ने पहले भी देखा था, सोडियम क्लोराइड के इसमें भी आइडेंटिफिकेशन करा था क्लोराइड का। तो इसमें मैं देखो, इसमें क्या करते हैं, हम लोग सब्सटेंस लेते हैं, उसमें हम लोग सिल्वर नाइट्रेट ऐड करते हैं, then फिर हम उसे शेक कर देते हैं। उन दोनों सॉल्यूशन को क्या करते हैं, शेक कर देते हैं। फिर उसके बाद में हम उसे थोड़ी देर तक के लिए रख देते हैं। रखने के बाद हम उसमें क्या देखते हैं कि वाइट प्रेसिपिटेट बन जाते हैं। फिर जो वाइट प्रेसिपिटेट है वो इनसॉल्यूबल है नाइट्रिक एसिड में, but soluble after being washed with water. जब हम उसे वाटर से वॉश करते हैं तो वो सॉल्यूबल होने लगते हैं इन डाइल्यूट अमोनियम हाइड्रोक्साइड। फिर हम उसमें क्या ऐड करते हैं, डाइल्यूट अमोनियम हाइड्रोक्साइड ऐड करते हैं, from which it is reprecipitated by the addition of dilute nitric acid. फिर उसके बाद में वो क्या हो जाते हैं, सॉल्यूबल हो जाते हैं। तो फिर उसमें हम लोग फिर से उसे में प्रेसिपिटेट फॉर्म करने के लिए, रीप्रेसिपिटेट क्यों बोला है, क्योंकि एक बार हमारे वाइट प्रेसिपिटेट यहाँ बन गए हैं, अब हमें फिर से लास्ट में हमें क्या चाहिए, क्लोराइड का बना कि नहीं बना ये देखने के लिए, तो वहाँ पे फिर से रीप्रे मतलब वापस से प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहे हैं, तो इसलिए हम लोग इसे क्या बोल रहे हैं, रीप्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट मतलब ये हमारा वाटर है, ठीक। अब यहाँ पे इसमें हमने कोई सब्सटेंस डाल दिया तो ये कि सॉलिड फॉर्म में आ गया, पाउडर फॉर्म में आ गया, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट, ठीक। तो उसमें हम लोग रीप्रेसिपिटेट फॉर्म करने के लिए हम उसमें क्या ऐड करते हैं, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड ऐड करेंगे।
आप इसे फ्लो चार्ट में भी लिख सकते हो, जैसे हम लोगों ने सबसे, आप लोग फ्लो चार्ट में ज़्यादा अच्छे से याद कर सकते हो। जैसे यहाँ पे हम लोगों ने क्या लिया, सब्सटेंस, मैं आपको बताती हूँ। इस तरह से आप लोगों को लिखना है आपके नोट्स में। सब्सटेंस लिया, फिर उसके बाद में यहाँ पे हमने एरो लगाया, एरो लगाने के बाद में हमने इसमें क्या ऐड करा, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड। तो dilute silver nitrate, sorry silver nitrate हमने उसमें ऐड करा। फिर आप यहाँ पे लिखोगे शेक, ठीक, शेक। फिर उसके बाद में हम लोगों ने क्या करा, उसमें उसे शेक करा। शेक करने के बाद हमने उसे क्या कर दिया, स्टैंड, ठीक। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, एरो बना के क्या लिखना है, स्टैंड। यहाँ पे आपने लिख दिया एरो के बीच में शेक। फिर यहाँ पे क्या करना है, आपको स्टैंड करना है, स्टैंड फॉर फाइव मिनट, ठीक। फाइव मिनट्स के लिए स्टैंड कर दो। फिर उसके जब तक कि आपको स्टैंड करना है, जब तक उसमें प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं हो जाते। फिर वाइट प्रेसिपिटेट आर ऑब्टेंड, यहाँ पे आप लिखोगे वाइट प्रेसिपिटेट आर ऑब्टेंड. फिर आप लोग एरो बना के लिखोगे, यहाँ पे फिर एरो बनाओगे, फिर यहाँ पे लिखोगे which is insoluble in nitric acid, ये वाली लाइन आप लिखोगे, ठीक। फिर उसके बाद में आप लोग फिर एरो बनाओगे, फिर यहाँ पे लिखोगे बीइंग वॉश्ड विथ वाटर, ठीक। फिर उसके बाद में फिर आप एरो बनाओगे, फिर वहाँ उसके नीचे लिखोगे डाइल्यूट अमोनियम हाइड्रोक्साइड, उसमें ऐड करेंगे इन डाइल्यूट अमोनियम हाइड्रोक्साइड। फिर आप एरो बना के लिखोगे it is reprecipitated by addition of dilute nitric acid. इस तरह से फ्लो चार्ट पर अगर आप लोग याद करते हो तो आपको जल्दी याद होता है, ठीक है। अगर आपको पोटेशियम का याद करना है तो आप लोग कैसे याद करोगे, one M L of solution, ठीक। यहाँ पे आप लोग टेस्ट सॉल्यूशन भी लिख सकते हो। फिर आप एरो लगाओगे, फिर one M L dilute acetic acid, फिर आप एरो लगा के लिखोगे one M L ten percent weight by volume sodium cobalt. फिर एरो लगा के आप लोग सबसे नीचे क्या लिखोगे, येलो कलर is produced, ठीक। इस तरह से आप लोगों को याद करना है। Then preparation, preparation किस तरह से की जाती है Potassium Chloride की, तो it is prepared by fusing carnallite whereby liquefied magnesium chloride hexahydrate it is separated from the solid potassium chloride. इसमें हम लोग किस तरह से प्रिपेयर करते हैं इसे, तो देखो फ्यूजिंग कार्नेलाइट, कार्नेलाइट का फॉर्मूला ये होता है, ठीक। ये क्या है हमारा कार्नेलाइट, तो इसमें प्रेजेंट है Potassium Chloride में, तो हम लोग क्या करेंगे, फ्यूज़ करेंगे कार्नेलाइट का where By liquefied magnesium chloride. क्यों? अभी हम लोग इसमें क्या करेंगे, लिक्विफाई करेंगे, लिक्विफाइड बाय मैग्नीशियम क्लोराइड जो कि हेक्साहाइड्रेटेड है, is separated from the solid potassium chloride. फिर हम उससे क्या करेंगे, सॉलिड Potassium Chloride को सेपरेट कर लेंगे। The crushed carnallite is dissolved by boiling with liquor leaving other impurities undissolved. जो कि इम्प्योरिटीज़ है वो क्या हो जाएगी, डिसॉल्व नहीं होगी। और जो हमारा कार्नेलाइट है उसे जो हम लोग उसे क्या करेंगे, क्रश करेंगे, फिर उसे क्या करें, बॉईल करेंगे with liquor leaving other impurities undissolved. जो इम्प्योरिटीज़ है वो अनडिसॉल्व रहेगी। There this are filtered off and the filtrate is crystallizes to get cubic crystals of potassium chloride. फिर उसके बाद में हम उसे क्या करेंगे, फिल्टर करेंगे। जो हमारा फिल्ट्रेट है वो क्या है, क्रिस्टलाइज फॉर्म में रहेगा और हम उसमें क्या मिलेगा हमें, क्यूब, क्यूबिक क्रिस्टल्स मिलेंगे Potassium Chloride के। It is also prepared in laboratory by reacting H C L. क्या करना है हमें, एच सी एल के साथ रिएक्ट करना है। किसकी एच सी एल के साथ किसकी रिएक्शन करवाएंगे, पोटेशियम कार्बोनेट की रिएक्शन करवाएंगे। जैसे आपको ये यहाँ पे दिख भी रहा है, हम लोग यहाँ, ठीक, जब हम लोग पोटेशियम कार्बोनेट की रिएक्शन एच सी एल के साथ करवाते हैं या बाइकार्बोनेट की रिएक्शन एच सी एल के साथ करवाते हैं तो हमें क्या मिलता है, Potassium Chloride मिलता है। और यहाँ पे क्या रिमूव हो जाता है, वाटर और सी ओ टू गैस रिमूव होती है। अब हम इसका असे कैसे करते हैं, ठीक, the assay is based on Mohr's method of direct volumetric precipitation titration. On aqueous solution of the substance is titrated against a standard solution of silver nitrate using solution of potassium chromate as indicator. देखो हम लोग असे कैसे करेंगे, टाइट्रेशन मेथड से करेंगे। टाइट्रेशन मेथड मतलब आप लोगों ने एनालिसिस पे देखा होगा, आपको अभी है भी एनालिसिस में, मैं आपको एक और बार बता देती हूँ। जैसे हम लोग टाइट्रेशन क्या करते हैं, ये हमारी देखो इसमें हम लोग क्या करते हैं, हमारा सॉल्यूशन ऐड करते हैं, फिर उसमें हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे एक सॉल्यूशन बनाते हैं टेस्ट सॉल्यूशन। अब इसमें हम लोग उसमें जैसे यहाँ पे जो हमारी देखिए इसमें क्या रहता है, हमारा टेस्ट सॉल्यूशन रहता है, कॉनिकल है, कॉनिकल में हम लोग टेस्ट सॉल्यूशन लेते हैं, फिर हम उसे टाइट्रेट करते हैं, फिर उस, उसमें हम लोग कौन सा इंडिकेटर ऐड करेंगे, पोटेशियम क्रोमेट हम उसमें indicator as a indicator add करते हैं। देखो इसमें क्या होता है, Mohr's method of direct volumetric precipitate titration. An aqueous solution of substance is titrated against as a standard solution. हम इसे जो हमारा एक्वस सॉल्यूशन है सब्सटेंस का उसको हम किससे मैच करेंगे, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के से मैच करेंगे, जो कि किसका होता है, silver nitrate using solution of potassium chromate as indicator. ये देखो यहाँ पे है जो हमारा Potassium Chloride है उसके रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, सिल्वर नाइट्रेट के साथ में, तो हमें क्या मिलेगा, सिल्वर क्लोराइड और पोटेशियम नाइट्रेट। ठीक, When whole the potassium chloride has been precipitated as silver chloride, further addition of silver nitrate solution, जो हमारा Potassium Chloride है वो किसमें कौन से प्रेसिपिटेट फॉर्म हो जाएँगे उसमें सिल्वर क्लोराइड के, और फिर हम उसमें ऐड करेंगे silver nitrate solution, give brick red colour. फिर अगर हम उसमें इंडिकेटर ऐड करते हैं तो वो हमें कौन सा कलर देता है सिल्वर नाइट्रेट के साथ में, brick red colour. At the end point is change the colour from yellow to red. पहले कौन सा Potassium Chloride का कलर हमने क्या देखा था, येलो था, ठीक। अब वो क्या हो जाता है, येलो से रेड में कन्वर्ट हो जाता है। अब हम लोग देखेंगे प्रोसीजर कि कैसे उसे फॉर्म बनाया जाता है। Accurate weight of specified amount of Potassium Chloride, हम लोग क्या करेंगे, Potassium Chloride को कितना लेंगे, accurate weight 0.25 gram and dissolve in 50 M L water. फिर हम इसे 50 एम एल वाटर में डिसॉल्व करेंगे। Titrate the solution with 0.1 normal silver nitrate solution. फिर हम उसे टाइट्रेट करेंगे सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन के साथ में using potassium chromate solution as indicator. Potassium chromate solution हम लोग एज इंडिकेटर यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या आपको रिएक्शन के थ्रू भी बता देती हूँ। ये हमारा क्या है, सिल्वर नाइट्रेट है टू, देखो ये क्या है हमारा सिल्वर नाइट्रेट है, कितना है ये, टू सिल्वर नाइट्रेट है, ठीक। यहाँ पे हमारा क्या है, Potassium chromate solution, क्या है इसे हम लोग क्या बोलेंगे, Potassium chromate solution, और ये हमारा है सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन। जब ये दोनों रिएक्ट, रिएक्ट करते हैं तो यहाँ पे हमारा क्या बनेगा, ए जी टू है तो two A G, A G two C R, इसका जो सी आर प्रेजेंट है वो सी आर, then फिर उसके बाद में यहाँ पे क्या, यहाँ पे ओ फोर है तो ये ओ फोर। अब बचा क्या यहाँ पर, देखो यहाँ से क्या क्या निकल गया, ए जी टू निकल गया, सी आर ओ फोर निकल गया, बचा क्या, के टू एन ओ थ्री, तो ये के टू एन ओ थ्री है। अब यहाँ पे ये कितना है, के टू है और एन ओ थ्री भी यहाँ पे, ये देखो ये दो है तो यहाँ पे क्या हो जाए के एन ओ थ्री, ठीक। फिर उसके बाद में यूजेस क्या है इसमें, electrolyte replenisher in potassium deficiency familial periodic paralysis कब यूज़ होता है देखना, जब पोटेशियम इलेक्ट्रोलाइट मतलब जब हमारे बॉडी में पोटेशियम की कमी हो जाती है तो हम लोग तब हमें, हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है। जब हमें पीरियोडिक पैरालिसिस हो जाता है तो इसकी ज़रूरत पड़ती है। जब मेनायर सिंड्रोम हो जाते हैं तो ज़रूरत पड़ती है। एंटीडॉट के इसमें माइस्थेनिया ग्रेविस के लिए हम लोग को ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और एक्यूट डिहाइड्रेशन में हम लोग इसे Potassium Chloride को यूज़ करते हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कैल्शियम क्लोराइड। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है या फिर समझ में नहीं आया है तो मैं आपको फिर से एक और बार समझा दूँगी, आप मुझे बता देना, ठीक। Thank you.